और बाबा बधाइयाँ, CHELSEA जीत गई।
थैंक यू भाई, थैंक यू।
और चौदह मैच में से दस मैच जीत गए हो तुम, तुम्हारा नया मैनेजर आया जब से, हैं? अब तो तुम लीग जीतने वाले हो गए हैं, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है।
नहीं नहीं भाई, अभी लीग में तो बहुत ज़्यादा गैप है, अभी हम फोर्थ पे ही हैं और सिटी हमसे बहुत पंद्रह बीस पॉइंट आ गया लीग में, तो तो लीग में तो जीतना नामुमकिन है, टॉप फोर आ जाए वही बहुत है।
अरे तो अभी तो शेफील्ड को हराया तुमने।
अरे भाई वो एफए कप था, लीग अलग होती है, एफए कप अलग होता है।
अच्छा उससे पहले तूने एटलेटिको मैड्रिड का भी एक वीडियो डाला था, तुमने एटलेटिको मैड्रिड को भी हराया जिसमें तू ऐसे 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 नाच रहा था। भाई वो तो टीम अच्छी है ना, मैंने सुना है अच्छी टीम है वो, वो तो तुम्हारी लीग में टॉप पे चल रही होगी, उसको हराया तो थोड़ा गैप तो कम हुआ होगा ना लीग में।
अरे वो चैंपियंस लीग में हराया था एटलेटिको को भाई, वो अलग competition है, वो एफए कप अलग है, लीग अलग है, चैंपियंस लीग अलग है।
चैंपियंस लीग, अच्छा और ये एक अभी स्पर्स और सिटी का भी कुछ एक कप फाइनल होने वाला है, वो एफए कप का सेमीफाइनल हार गए क्या तुम सिटी से?
वो स्पर्स और सिटी जो खेल रहे हैं वो लीग कप है।
अब ये लीग कप क्या है ये तो तुम्हारे मेरे को समझ नहीं आता यार, कितने competition चलते हैं एक बार में यार, क्या है यार ये, क्या चक्कर है ये?
रुक जा, बताता हूँ बताता हूँ। देवी और सज्जनों, क्या आपको भी मेरे इन काबिल और सेक्सी दोस्त की तरह फुटबॉल समझने में तकलीफ होती है? क्या आपको ये समझ नहीं आता एक फुटबॉल में लीग कैसे काम करती है? क्या आपको समझने में तकलीफ होती है कि डोमेस्टिक कप competitions और कॉन्टिनेंटल कप competitions कैसे काम करते हैं? क्या आपके दिमाग के तार हिल जाते हैं जब आपको ये समझ नहीं आता कि ये सारे competition एक ही साथ कैसे खेले जाते हैं? तो घबराइए मत दोस्तों कि इससे पहले हम स्टार्ट करें, प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, थोड़ा कमेंट वमेंट कर दो, हैं, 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 मज़ा तो आ रहा है तुम लोगों को भी। चलिए मैं बताता हूँ आपको ये सब जो रायता फैला हुआ है इसको कैसे समझा जाए। दोस्तों फुटबॉल के कैलेंडर को समझने के लिए हमें थोड़ा ज्योग्राफी के बेसिक्स को समझना होगा। जैसे कि क्रिकेट को गवर्न करने के लिए एक इंटरनेशनल बॉडी होती है आईसीसी, जिसको कहा जाता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। उसी तरीके से फुटबॉल को गवर्न करने के लिए जो टॉप मोस्ट बॉडी है उसका नाम है फीफा। जिस तरीके से यूनाइटेड नेशंस में मेंबर रजिस्टर होते हैं, दुनिया भर की कंट्रीज रजिस्टर होती हैं, उसी तरीके से फीफा में भी कंट्रीज रजिस्टर्ड है। और मैं एक आपको काफ़ी अच्छा फैक्ट बताना चाहता हूँ, फुटबॉल को ब्यूटीफुल गेम यूं ही नहीं कहा जाता। फीफा में यूएन से ज़्यादा रजिस्टर्ड मेंबर्स हैं। दोस्तों जैसे आप सबको पता है कि हमारा जो वर्ल्ड है उसको ज्योग्राफिकली सात कॉन्टिनेंट्स में बांटा गया है, Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia और एंटार्क्टिका।
जिस तरीके से फीफा वर्ल्ड फुटबॉल की गवर्निंग बॉडी है, उसी तरह से हर कॉन्टिनेंट की एक गवर्निंग बॉडी और होती है। उसी तरीके से जैसे आप मान लीजिए कि क्रिकेट में आईसीसी के नीचे एशियन क्रिकेट काउंसिल काम करती है और उसके साथ मिलके BCCI, PCB, Sri Lankan cricket board, Bangladesh cricket board वगैरह वगैरह, ये सब लोग मिलके काम करते हैं। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ, एशिया को गवर्न करने वाली बॉडी का नाम है एएफसी या एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। यूरोप को जो बॉडी गवर्न करती है उसका नाम है यूएफा। ये यूएफा आप लोगों ने नाम काफ़ी सुना होगा। तो UEFA is United European Football Association. ऐसे ही अफ्रीका को गवर्न करने के लिए सीएएफ है, Confederation of African Football. North America को गवर्न करने के लिए जो बॉडी है उसका नाम है कॉनकाकाफ। कॉनकाकाफ का मतलब हुआ Confederation of North Central American and Caribbean Association Football. और साउथ अमेरिकन फुटबॉल को गवर्न करने के लिए जो बॉडी है उसका नाम होता है कॉनमेबॉल।
और इन सब में जो सबसे छोटा फुटबॉल कॉन्फेडरेशन है वो है ओशियाना फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। इनमें न्यूजीलैंड, पापा न्यू गिनी और जो जितने भी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के पास पैसिफिक आइलैंड से कंट्रीज हैं वो इसमें शामिल हैं।
साउथ अमेरिकन फुटबॉल को गवर्न करने के लिए जो बॉडी है उसका नाम है कॉनमेबॉल। ऑस्ट्रेलिया क्योंकि एक कंट्री कॉन्टिनेंट है और ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट भी है और कंट्री भी है, तो ऑस्ट्रेलिया को फुटबॉलिंग रीजंस की वजह से एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन का पार्ट माना जाता है। तो ऑस्ट्रेलिया एशिया में आता है अगर हम फुटबॉलिंग टर्म्स की बात करें। ये जो छह कॉन्टिनेंट्स हैं जहाँ पे अलग अलग कंट्रीज हैं जो अलग अलग फुटबॉल खेलती हैं, तो उनको गवर्न करने के लिए जो उनकी कॉन्टिनेंटल बॉडीज हैं वो ये हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं इंडिविजुअल कंट्रीज की। हम चलते हैं यूरोप। यूरोप को गवर्न करने वाली जो बॉडी है उसका नाम है यूएफा। जैसे एशिया में अलग अलग देश हैं, आप मान लीजिए India, Pakistan, Bangladesh, Bhutan, Myanmar, Singapore, China, Afghanistan वगैरह वगैरह। इसी तरीके से यूरोप में भी कई सारे देश हैं। तो यूरोप के हर देश में उनकी एक फुटबॉल लीग खेली जाती है। जैसे इंग्लैंड अगर आप आएंगे, टॉप फाइव Leagues की मैं बात करूं, वो कंट्रीज जिनको सबसे ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है यूरोप में, जिनको टॉप फाइव Leagues के नाम से भी जाना जाता है, वो कंट्रीज हैं इंग्लैंड, स्पेन, इटली, फ्रांस और जर्मनी। इंग्लैंड में जो लीग खेली जाती है उसको कहा जाता है प्रीमियर लीग। स्पेन में जो लीग खेली जाती है उसको कहा जाता है ला लीगा। इटली में जो लीग खेली जाती है उसको कहा जाता है सीरी आ। फ्रांस में जो लीग खेली जाती है उसको कहा जाता है लीग वन। और जर्मनी की लीग को कहा जाता है बुंदेसलीगा। इसी तरीके से दोस्तों हर कंट्री में अपनी एक इंडिविजुअल लीग होती है। जैसे पोर्चुगल में भी एक लीग होती है, बेल्जियम में भी एक लीग होती है, नीदरलैंड्स में भी एक लीग होती है, और जितनी भी कंट्रीज और हैं सब जगह Leagues होती हैं। ये यूरोप का एग्जाम्पल है। आप इसी तरीके से मान लीजिए कि हर कॉन्टिनेंट के हर कंट्री में उनकी एक इंडिविजुअल लीग चल रही है। अब आपके लिए जानना ज़रूरी है, एक लीग में कितने कॉम्पिटिशन्स खेले जाते हैं, एक टीम एक बार में कितने कॉम्पिटिशन्स में हिस्सा ले सकती है। तो दोस्तों, फुटबॉल में हमको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि इस सीज़न कोई अगर पर्टिकुलर टीम जैसा परफॉर्म करती है, उसका डायरेक्ट असर उसके अगले सीज़न की परफॉर्मेंस या उसकी अगले सीज़न की कॉम्पिटिशन्स की रिप्रेजेंटेशन पे फ़र्क पड़ता है। चीज़ों को आसान रखने के लिए हम इंग्लैंड का एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि आप सबको पता ही है, जैसे कि मैं एक CHELSEA फ़ैन हूँ और CHELSEA इंग्लैंड की प्रीमियर लीग में खेले जाने वाली टीम है। हर कंट्री में कई सारे डिविजन्स होते हैं फुटबॉल के। जैसे इंग्लैंड में जो प्रीमियर लीग है वो टॉप मोस्ट डिवीजन है। उसी तरीके से प्रीमियर लीग के नीचे भी और तीन डिवीजन्स हैं, तीन डिवीजन और हैं जिनको चैंपियनशिप, लीग वन और लीग टू कहा जाता है। हर लीग में जो बॉटम थ्री टीम्स होती हैं वो डिमोट होके उससे नीचे वाली डिवीजन में चली जाती हैं, इसको कहा जाता है रेलीगेशन। और उसी तरीके से जो नीचे की लीग की तीन टीमें होती हैं वो प्रमोट होके ऊपर वाली लीग में आ जाती हैं, इसको कहा जाता है प्रमोशन। हर टीम हर टीम से पूरे लीग के दौरान दो मैच खेलती है, एक अपने होम में एक उनके होम में, जिसका कैलेंडर लीग के शुरू होने से पहले शेयर किया जाता है। सीजन स्टार्ट होता है अगस्त में और मई लास्ट वीक या जून फर्स्ट वीक तक ये चलता है, जिसमें सारे competitions डिसाइड होते हैं। लीग में एक मैच जीतने पे एक टीम को तीन पॉइंट मिलते हैं, हारने पे जीरो और ड्रॉ करने के लिए एक पॉइंट मिलता है उनको। इसी तरीके से लीग की एक टेबल बनती है और जिस टीम के सबसे ज्यादा पॉइंट्स होते हैं वो टीम लीग की चैंपियन बन जाती है। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई लीग की। अब हर टीम लीग के साथ साथ अपना एक डोमेस्टिक कप competition भी खेलती है। वो क्या होता है, कप competitions में लोअर डिवीजन और अपर डिवीजन की टीम्स भी एक साथ कंपीट करती हैं और कप competition एक नॉकआउट फॉर्मेट का होता है। इसका मतलब आप एक मैच हारे और आपकी टीम बाहर। इंग्लैंड में जो कप competition खेला जाता है उसका नाम है एफए कप। इसी तरीके से हर कंट्री में अगर मैं टॉप फाइव Leagues की बात करूं तो हर जगह एक डोमेस्टिक कप भी खेला जाता है। जैसे इटली में जो कप खेला जाता है उसका नाम है कोपा इटालिया, स्पेन में जो कप competition है उसका नाम है कोपा डेल रे, जर्मनी में जो कप competition खेला जाता है उसका नाम है डीएफबी पोकल और फ्रांस में जो कप competition खेला जाता है उसको कहते हैं कूप दे फ्रांस। ये भी दोस्तों जो कप competition होता है अगस्त में चालू हो जाता है, लेकिन जो टॉप डिविजन्स की टीम होती हैं जैसे जो La Liga, Serie A, Bundesliga, Premier League, इन सब की जो टीमें होती हैं ये जनवरी से इस competition में आती हैं क्योंकि इनकी ऑटोमेटिक एंट्री होती है। तो दोस्तों इस competition में पॉइंट सिस्टम नहीं होता, जैसा मैंने बताया आपको, ये सीधा एक नॉकआउट फॉर्मेट का competition है। इस competition में अगर टीम एक मैच भी हार जाती है तो competition से तुरंत बाहर हो जाती है। अभी इस सीजन अगर मैं एफए कप की बात करूं तो हम सेमीफाइनल तक का सफर तय कर चुके हैं। सेमीफाइनल की जो चार टीमें हैं वो ये हैं Southampton, Leicester, Manchester City, Chelsea. ये दो सेमीफाइनल दोस्तों अभी खेले जाएंगे इसी महीने में, अप्रैल के महीने में ही एफए कप में। साउथहैम्पटन लेस्टर का जो विनर होगा वो खेलेगा सिटी और CHELSEA के विनर से फाइनल में, और जो वो मैच जीतेगा दोस्तों उसको एफए कप चैंपियन का खिताब करार दिया जाएगा। इंग्लैंड में दोस्तों एक और कप खेला जाता है, एफए कप जैसा ही एक और कप होता है, उसको कहा जाता है लीग। जैसे हमने दोस्तों डिस्कस किया एफए कप और लीग कप में फ़र्क यह है कि एफए कप में अगर एक नॉन लीग टीम है, मतलब लीग टू से भी नीचे की टीम है, वो भी एफए कप में पार्ट ले सकती है। लेकिन लीग कप में सिर्फ जो डिविजन्स की टीम है, जो लीग की टीम्स हैं, Premier League, Championship, League One और लीग टू, सिर्फ वही टीम्स लीग कप में खेलती हैं। और एफए कप जैसा ये भी एक नॉकआउट फॉर्मेट का ही competition है, जिसका हम अभी तक फाइनल तक का सफर तय कर चुके हैं इस सीजन में। और Tottenham Hotspur versus Manchester City इसका फाइनल होगा। तो दोस्तों ये तो रही लीग और डोमेस्टिक कप्स की बात। अब हम चलते हैं कॉन्टिनेंटल competition. अब हम बात करेंगे दोस्तों यूएफा चैंपियंस लीग की। इसका क्वालिफिकेशन प्रोसेस काफी पेचीदा है, तो मैं इसको आसान रखूंगा और मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा इसमें, क्योंकि इस पे मैं एक अलग वीडियो बना सकता हूँ पूरा, इतना बड़ा इसका क्वालिफिकेशन प्रोसेस है। आसानी के लिए आप ये समझें कि जो टॉप मोस्ट डिवीजन है, जैसे प्रीमियर लीग है, सीरी आ है, लीग वन है, बुंदेसलीगा है, ला लीगा है, इनकी जो टॉप चार टीमें होंगी, जो इस सीजन टॉप चार फिनिश करेंगी, वो अगले सीजन के चैंपियंस लीग के लिए क्वालिफाई हो जाएंगी।
यूरोप की जो टॉप बत्तीस टीमें होती हैं वो चैंपियंस लीग में पार्टिसिपेट करती हैं।
तो हम बार बार बात करते हैं कि एक टीम के लिए टॉप फोर में क्वालिफाई करना उसकी डोमेस्टिक लीग में क्यों ज़रूरी है। वो इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि अगर कोई टीम टॉप फोर से बाहर फिनिश करती है तो वो अगले सीजन के चैंपियंस लीग के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। और दोस्तों जिस तरीके से यूरोप का जो competition होता है, जिसको चैंपियंस लीग कहा जाता है, उसी तरीके से सारे कॉन्टिनेंट्स में उनकी चैंपियंस लीग होती है। फॉर एग्जाम्पल एशिया की चैंपियंस लीग को एएफसी चैंपियंस लीग कहा जाता है, साउथ अमेरिका की चैंपियंस लीग को कोपा लिबर्टाडोरेस बोला जाता है, अफ्रीका की चैंपियंस लीग को सीएएफ चैंपियंस लीग और काफ चैंपियंस लीग भी बोला जाता है। हर कॉन्टिनेंट की हर कंट्री में उनकी लीग फुटबॉल चल रही है, उनके डोमेस्टिक कप्स भी चल रहे हैं और साथ साथ हर कॉन्टिनेंटल लेवल पे एक चैंपियंस लीग भी चल रही है दोस्तों। अब दोस्तों लास्ट में हम बात करेंगे क्लब वर्ल्ड कप की। ये थोड़ा नया कॉन्सेप्ट है दोस्तों। क्लब वर्ल्ड कप में हर कॉन्टिनेंट का चैंपियंस लीग विनर क्वालिफाई होता है, हर कॉन्टिनेंट का champions league winner club world cup में आता है और जो वो टूर्नामेंट जीतता है, काफी छोटा टूर्नामेंट होता है क्योंकि ज्यादा टीमें होती नहीं है उसमें, तो वो जो वो टूर्नामेंट जीतते हैं उनको क्लब वर्ल्ड कप चैंपियन के खिताब से नवाजा जाता है। लेकिन दोस्तों जैसा आप जानते हैं कि यूरोपियन फुटबॉल काफी स्ट्रांग है और यूएफा चैंपियंस लीग का जो विनर होता है अमूमन वो ही क्लब वर्ल्ड कप भी जीतता है, अनलेस you are CHELSEA. जी हाँ, CHELSEA ने 2012 में चैंपियंस लीग जीती थी और क्लब वर्ल्ड कप में कोरिथियंस, जो उस साल के कोपा लिबर्टाडोरेस के चैंपियंस थे, उनसे फाइनल में हार गए थे क्लब वर्ल्ड कप। तो दोस्तों ये मैंने आपको बहुत शॉर्ट में एक स्ट्रक्चर समझाया है कि कैसे एक Football Calendar काम करता है। अगर मैं प्रीमियर लीग की बात करूं तो अभी लगभग 30 मैच हो चुके हैं, 8 मैचेस बचे हैं। चैंपियंस लीग की मैं बात करूं तो क्वार्टर फाइनल तक का हम सफ़र तय कर चुके हैं।
एफए कप की बात करूं, जैसे मैंने आपको बताया सेमीफाइनल तक हम आ चुके हैं, लीग कप का फाइनल बचा है। तो दोस्तों ये सारे कॉम्पिटिशन्स हैं जो एक टीम खेलती है। अब दोस्तों हम बात करेंगे सिंगल मैच कॉम्पिटिशन्स की। सिंगल मैच कॉम्पिटिशन्स वो होते हैं जो पिछले सीजन के कोई दो चैंपियंस के बीच में एक मुकाबला होता है, ये डिटरमाइन करने के लिए कि असली चैंपियन कौन है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें उदाहरण के तौर पे, मान लीजिए इस साल मैनचेस्टर सिटी लीग जीतती है और CHELSEA एफए कप जीतती है, तो एक कम्युनिटी शील्ड नाम का एक मैच होता है और जो ये मैच जीतता है उसको कम्युनिटी शील्ड विनर के नाम से जाना जाता है। लीग का winner versus FA cup winner Community Shield खेलते हैं। अब मान लीजिए लीग और एफए कप दोनों ही एक टीम जीत जाए तो क्या होगा? तो लीग का विनर जो कि ऑब्वियसली फर्स्ट टीम है और जो सेकंड टीम होगी लीग में, उन दोनों में कम्युनिटी शील्ड का मुकाबला होगा। अच्छा दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया कि एक यूएफा चैंपियंस लीग होती है, उसी तरीके से एक यूएफा यूरोपा लीग भी होती है यूरोप में। सेकंड टियर यूरोपियन कंपटीशन है। यूरोपा लीग का क्वालिफिकेशन प्रोसेस चैंपियंस लीग से भी ज्यादा पेचीदा है, तो मैं उसमें जाऊंगा नहीं। आप शॉर्ट में समझिए कि फर्स्ट टू फोर्थ अगर चैंपियंस लीग खेलेंगे तो फिफ्थ, सिक्स्थ और FA cup winner Europa League खेलेंगे। अब यूरोपा लीग का जो विनर होगा वो चैंपियंस लीग के विनर से अगले साल एक मैच खेलता है जिसको कहा जाता है यूरोपियन सुपर कप और यूएफा सुपर कप। और यूरोपा लीग का जो विनर होता है वो ऑटोमेटिकली चैंपियंस लीग के लिए अगले साल क्वालिफाई कर जाता है। तो दोस्तों <laughs> मैं जानता हूं कि काफ़ी कंफ्यूजिंग होगा आपके लिए, लेकिन मैंने पूरी कोशिश करी है आपको ये समझाने की कि ये फुटबॉल का कैलेंडर कैसे काम करता है, कैसी सारी टीम्स मल्टीपल कॉम्पिटिशन्स में पार्ट लेती हैं। और दोस्तों ये चीज़ सारी कोऑर्डिनेशन में एक वेल ऑयल्ड मशीनरी की तरह चलते हैं और ये हर सीज़न ऐसे ही फुटबॉल खेला जाता है। तो I hope अगर आपको अभी तक क्लैरिटी नहीं थी, थोड़ी सी क्लैरिटी आई होगी। और मैं जानता हूँ कि काफ़ी मैंने चीज़ें जो हैं वो छुई नहीं हैं, क्योंकि ये इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और इतना ज़्यादा पेचीदा टॉपिक है कि मैं इन पे एक अलग वीडियो और बना सकता हूँ, चैंपियंस लीग की जो क्वालिफिकेशन है और जो यूरोपा लीग की क्वालिफिकेशन है। और इंटरनेशनल फुटबॉल की तो मैंने अभी बात ही नहीं करी है। तो दोस्तों, लेकिन फिर भी मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, एक बेसिक आइडिया आया होगा कि किस तरीके से हम फुटबॉल के जो competitions होते हैं उनको फॉलो कर सकते हैं और कैसे अगर आप किसी टीम को, आप अगर आपने नया नया फुटबॉल देखना चालू किया है और अगर आप किसी टीम का गेम पसंद कर रहे हैं तो कैसे आप फॉलो कर पाएंगे, वो कौन से competitions में खेल रहे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एक क्लैरिटी आई होगी। तो दोस्तों अगर आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट हो, कोई सवाल आपको पूछना हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर एक सवाल पूछें, मैं खुशी-खुशी आपकी मदद करना चाहूँगा। और अगर आप मैंने कुछ मिस कर दिया है या कुछ मैंने गलत इस वीडियो में बताया हो तो आप मुझे करेक्ट भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें। Take care and good bye.